हमारे पास समय नहीं है, हमें सिरफ दिमाग में ही रखना है कि मुझे अपना घुटना ठीक रखना है, तो उसके लिए मैं आपको चार वयाम बताऊंगी, चार एक्सरसाइज बड़ी सिंपल, इतनी सिंपल कि कोई बच्चा भी कर लेगा, वो अपनी, जब वो स्कूल में भी बठा होगा, अगर उसको लगता है कि मेरे घुटने में दर्ध हो रही है, तो वो फॉलो करेगा, तो उसको ये दर्ध ठीक हो जाएगी, पहली एक्सरसाइज रहेगी, कि पैर को बड़े प्यार से उपर की तरफ लेके जाएए, इसको यहीं पर रोकिए, एक से लेके दस त ऐसे ही हम दूसरे पैर के साथ, दूसरे गुटने के साथ करेंगे, इससे क्या है कि जो हमारी येवाली मास्पेशी है, वो स्ट्रॉंग होईगी, इतनी भी मास्पेशी हैं, वो जोईंट को इस तरीके से खींच के रखती है, और यहां पे जगा बना के रखती है, जब यह अगर खाएंगी जो जॉइंट स्पेस यह घम हो जाती है यह जुआईड खाती है तो बहुत पेन होती है और तब जो प्लेस्मेंट की बारी आजाती है इस मुस्ल की जिम्म garments आपकी है यह हुई पहली exercise अगली exercise रहें इस पैर को सीधा रखोंगे और केवल ऐसे ऐसे करेंगे इससे जो पीछे वले आपके मसल्स आइं जो पीछे टांके पीछे हैं वो हेल्दी रहेंगे आपके बस आपको यह भी दस बार करना है यू-यू करके और मुव्मेंट है आगे पीछे की खीच के रखना है ऐसी दूसरे गुटने के साथ, फिर आएगी तीसरी exercise, एक fist मुठी बनाएंगे, हमेरे कोई चीज़ की दूरत नहीं है, सिर्फ हमारे हाथ ही काफी है, दोनों गुटनों के बीच में ऐसे रखेंगे, और इसको खूब जोर से दबाएंगे, इससे जो हमारा बीच वाला मसल है, जो अंदर की तरफ जो मसल हैं, जो यहाँ पे जो मसल हैं, वो ठीक होएंगे और strong हो जाएंगे, इसके बाद next exercise रहेगी, यह side पे हाथ रखेंगे हम, इसको ऐसे दबाएंगे, और हाथ को अंदर की तरफ, गुटने को बाहर की तरफ, इसको ऐसे दबाएंगे, यह exercise, 10 की counting प आपने 10 बार करनी है यह जो 4 x 10 x 10 है 2 x 4 x 10 x 10 है और x 2 है यह जो फॉर्मुला है आपका यह आपके घुटने को 100 साल तक दर्द नहीं होने देगा अगर आपको यह इन्फरमेशन अच्छी लगी हो इसको आप शेयर करिए